नमस्कर दोस्तों आज के इसने वीडियो में एक बर फिर से आपका सौगत है नमस्कर दोस्तों पहले हम देख लेते हैं क्या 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 आवश्यक पाइंट है देखे सायक सिक्षक दस्तों सत्यापन के लिए महत्तापुड पाइंट क्या है कि 1123 की स्थिती में अभ्यर्थी की नुन्तम अव 21 वर्ष थथा अधिक्तम 40 वर्ष होना चीए अन्सुचित जाती अन्सुचित जन जाती अन्य पिछळवर्गा समस्त सड़ी के महिला भ्यर्थों के अधिक्तम आउसी मा 45 वर्ष तक हो सकती है जन्मती थी कक्छा 10 की अंग सुचि के अधार पर ली जाएगी उसके देखिए आपको और क्या-क्या डाकुमेंट जमा करना है कक्छा 10 की अंग सुचि बार्वी की अंग सुचि नुन्तम 45 प्रतिसात अंग बार्वी में होना चीए डी एड, डी एलेड उत्तीड प्रमार पत्र अभर्थिक का प्राथमिक इस्तर का टेट उत्तीड होना निवार्य है चाहे सीजी टेट हो या सीटेट हो चतिसगर राज्य का मुल्नेवासी प्रमार पत्र होना चीए अनुविभागी अधिकारी द्वारा जाली इस्ताई प्रमार पत्र होना चीए यदि आप केटेगरी के अंतरगत आते हैं तब और जनरल को तो जाती प्रमार पत्र नहीं लगेगा मेटकल बोर्ड द्वारा जाली दिभ्यांगता प्रमार पत्र ठीक उसके देखे आपको क्या कर लेना है प्रस्तूत करना है तथा सत्यापन करता अधिकारी इन डाकुमेंट का मिलान करेंगे इस प्रकार से देखे आभ्यरति का टीटी उत्तीड प्रमार पत्र एवं उसके द्वागे अधिकारी द्वारा होना चीए द्यापम द्वारा सिक्षक भरति परिछा का प्रिडाम दिनांग 2723 को जारी किया गया अन्य पिछले वर्ग स्रेडी के भ्यर्थी को आय प्रमार पत्र भी सलगना करेंगे तो दोस्तों आय प्रमार पत्र भी करना जरूरी है ले करके जाना होगा पुर्वसे सासकी सेवरत करमचारी न्योकता, विभाग का अनपत्ति प्रमार पत्र और भूत्पुर्वसनिक अपने सेवर नेत्ति का प्रमार पत्र प्रस्तुत करेंगे इस प्रकार से यह सभी डाकुमेंट लगेगा अब देख लिजिए कि सायक शिक्षक अभिलेक सत्यापन प्रपत्र इस प्रपत्र को ले करके आपको पूर अतह भर करके जमा करना होगा साप अक्छरों में भरना है ठीक है आपको देखिए जो जो चीजे आपको समझ आती है उ तो मैं यह सायक शिक्षक अभिलेक सत्यापन प्रपत्र कैसे भरना इस पर भी वीडियो बना दूंगा अलाग से ठीक है अभी इस वीडियो में मैं नहीं बता रहा हूँ यह सभी जनकारी आप अराम से भर लेंगे यादि किसी प्रकार के डाउट होगा तो आप कमेंट करके को पूछ सकते हैं उसको आपको बता दिया जाएगा ठीक है दोस्तों अब रही बात यह है कि आपको कमेरा जाना हूगा ठीक है तो दोस्तों आपको करना क्या है आप जब counseling firm फिलब किये है उसी ID से अपने प्रोफाइल को open कर लेना है open करेंगे तो आपको उसमें आपका school दिखाई देगा कि कौन सा school आपको मिलेगा school दिखाई देगा उसके बाद आपको accept करना है accept हो जाएगा आपको उसमें दिखेगा कि आपका verification किस date को है कितने बज़े है और कहां जाना है ये सभी जनकारी आपके ID पर दिखने लगेगा जब आप login करेंगे तब आपको हर बड़ाना नहीं है हर एक चीज आपके ID पर दिखेगा और उसी date पर आपको verification के लिए सभी document दस्तवेस तयार करके ले करके आपको जाना होगा ठीक है दोस्तों यदि आपको सायक सिक्षक या सिक्षक जिससे भी सम्बंधित कुछ भी doubt हो तो आप comment करके पूझ सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर सेक नए वीडियो के साथ थेंक्यू फर वाचिंग जैन जै भरात जै चत्तिसगर